Hello friends, kitchen queen channel का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं चटपटा क्रिस्पी मूंगफली घर पर इस तरीके से, जो बिल्कुल लगेगा हल्दीराम जैसा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बादाम लिए हैं दो कटोरी यानी एक पाव, क्योंकि आजकल बरसात के मौसम है तो बादाम में नमी बना हुआ रहता है, मॉइस्चराइज़र बना हुआ रहता है, उसको भिंगाने की ज़रूरत नहीं है, एकदम फ्रेश बादाम है। उसी कटोरी से हम लेंगे आधा पाव यानी एक पाव का आधा मिर्ची पाउडर ले लेंगे, जीरा पाउडर आधा चम्मच, काला नमक आधा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, हल्दी पाउडर कलर आने के लिए छोटी आधा चम्मच, धनिया पाउडर आधा चम्मच, थोड़ा सा गरम मसाला ज़रूर डालिएगा इसमें, थोड़ा सा सेंधा नमक हल्का सा दे रहे हैं, हींग दीजिएगा छोटी चम्मच से आधा चम्मच, थोड़ा सा गोलकी पाउडर दीजिएगा। मैंने सारे मसाले हम लोग को डाल देने हैं इसमें। और थोड़ा सा बेकिंग सोडा हम लोग डाल रहे हैं यानी मीठा पाउडर, मीठा सोडा होता है वो दे रहे हैं थोड़ा सा, इसे टेस्ट और कुरकुरापन आएगा, बहुत ही अच्छा बनेगा। अच्छा से चलिए इसे मिलाते हैं। हल्का हल्का हम लोग को पानी डाल के इसे मिलाते जाना है, हल्का सा सॉफ्ट सा बनाना है, बहुत हार्ड इसका नहीं बनाना है डो, क्योंकि फिर मूंगफली अच्छा से फूलेगा नहीं और ना बनेगा ही। इसे जब भी इसका घोल तैयार करें हल्का हल्का धीरे धीरे, थोड़ा सा पानी देने से गांठ इसमें नहीं आएगा, इसलिए हम पहले थोड़ा सा मिला रहे हैं। थोड़ा थोड़ा मिलाते जाइए इस तरह से। एक साथ में ज़्यादा पानी दे दीजिएगा तुरंत गांठ आ जाता है, इसलिए हम लोग को गांठ बिल्कुल नहीं चाहिए। धीरे धीरे मिक्स करते जाएंगे। बरसात के मौसम में आपको बादाम धोने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें काफ़ी मॉइस्चराइजर और नमी बना हुआ रहता है, वो अपने से खुद ही खुद लगेंगे, एकदम फूले फूले जैसे लगेंगे, इसलिए उन्हें पानी से धोने की गलती ना करें और फ्रेश ही बादाम लें, क्योंकि जब भी हम लोग बादाम भून के खाते हैं तो उसको तो हम लोग पानी में नहीं धोते हैं, इसलिए अभी भी बरसात के मौसम में आप गर्मी में बनाना रहेगा तो आप बादाम को फुला सकते हैं, क्योंकि गर्मी में बादाम एकदम हार्ड हो जाता है, खाइएगा तो कुरकुरा जैसा लगेगा। अच्छा से घोल हम लोग इसका रेडी कर दिए हैं, तैयार हो चुका है। देखिए इस तरह से लगातार मिलाते जा रहे हैं। अब इसमें चावल का आटा हम लोग देंगे दो चम्मच। चावल के आटा से बहुत ही कुरकुरा हो गया, यानी कॉर्नफ्लावर इसमें ज़रूर डालें। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप सूजी ऐड कर सकती हैं, सूजी से बहुत क्रिस्पी बनेगा। हम लोग पास हमेशा रहता है घर में, इसलिए कॉर्नफ्लावर ज़रूर डालते हैं हम लोग।
बादाम का आधा हमेशा इसमें आप डाला कीजिएगा बेसन, इससे ज़्यादा नहीं डालना। अगर एक कटोरी बादाम है तो आधा बेसन डालिएगा, दो कटोरी है तो एक कटोरी डालिएगा। इसका क्वांटिटी बस यही है कि हमेशा बेसन जब भी डालें इसका घोल तैयार करते समय तो हमेशा आपको देखना पड़ेगा। बहुत हार्ड मत बनाइएगा क्योंकि ऐसे फिर अलग अलग इसका बादाम का टुकड़ा नहीं हो पाएगा। और बादाम एकदम अलग अलग ही रहता है तो बहुत ही मज़ा आता है खाने में। हल्दीराम जैसा आपको बनाना तो घोल अच्छा तैयार कीजिएगा, सारे मसाले डालिएगा तब बहुत ही टेस्टी बनेगा। इस तरफ़ एक तरफ़ हम मिला रहे हैं, उस तरफ़ एक तरफ़ कढ़ाई को हम लोग गर्म होने के लिए तेल में डाल दिए हैं ताकि अच्छा से तेल गर्म हो जाएगा। और मीडियम आंच पर हम लोग तलेंगे, नाच धीमा ना लो रखेंगे, सिर्फ मीडियम आंच पे हमें बनाना है। एक बार इसको डालिएगा तो आठ मिनट इसका समय लगता है धीरे धीरे उसमें पकने में, तभी कुरकुरापन अच्छा आता है। देखिए कितना सुंदर इसका घोल तैयार हो चुका, बस हमें ऐसा ही चाहिए। तेल एकदम रेडी हो चुका, इसमें डालते जाएँगे धीमे धीमे। एक डंटी की सहायता से हम लोग अलग अलग इसको करते जाएँगे धीमे धीमे करके। अलग अलग नहीं कीजिएगा तो फिर सीजने के बाद, पकने के बाद ये चिपक जाएगा आपस में, इसलिए हमेशा इसको जिस तरह से डालें आप चम्मच की सहायता से। तो हम लोग यहाँ पर डंटी की सहायता से, छोलनी की, कलछिल की सहायता से अलग कर रहे हैं। हम लोग को प्रैक्टिस इस तरह से बनाते रहते तो सारा दाना अलग हो जाएगा। आप कोई भी पतला डंटी यूज कर सकते हैं इसको बनाने के लिए, कलछी वगैरह का, उसे आप अलग अलग करिएगा, लेकिन अलग अलग होगा तभी इसका दाना खाने में मज़ा आएगा, फ्रेश लगेगा, बिल्कुल हल्दीराम जैसा लगेगा। इसलिए हमेशा ये इस बात का ध्यान रखें कि कोई भी पतली चीज़ लें, डालते समय हमेशा को अलग अलग करें, एकदम धीरे धीरे करें, ज़्यादा हार्ड से नहीं करना है तो बेसन इसमें चिपकेगा नहीं, बल्कि अलग अलग बेसन हो जाएगा। और बेसन इसमें चिपकना बहुत ज़रूरी है। इस तरह से देखिए एकदम अलग अलग हो रहा है। और थोड़ा थोड़ा ही डालें, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा। और थोड़ा ही तेल में हम लोग बना रहे हैं और थोड़ा थोड़ा डालते जा रहे हैं। एक बार बन के रेडी होने में इसको कम से कम आठ मिनट का टाइम लगा है। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है। धीरे धीरे इसी तरह छानते जाइएगा, बनाते जाइएगा। दिखा दिए, रेडी हो चुका है। चलिए अब हम लोग निकालते हैं, फिर से इसको दोबारा हम लोग डालेंगे, फिर इसी तरह करेंगे। एक प्रक्रिया हम लोग तीन बार करेंगे तो हम लोग का जब तक बन जाएगा हल्दीराम का भुजिया। हल्दीराम का पकौड़ी इस तरह से बहुत ही अच्छे बनते हैं। इसी तरह से बनाते जाइए। तीन टिप हम लोग का तैयार हुआ है, तीन टिप में इसी तरह करते जाएँगे, डालते जाएँगे, हल्का हल्का सा मिलाते जाएँगे। और जब भी इसको बनाएं तो हमेशा गर्म रहेगा, उसी समय सारे मसाले इसमें ऐड कर दीजिएगा। आज अगर ज़्यादा चटपटा खाना है तो इस तरह से बनाइएगा। हम लोग इसमें नींबू नहीं गा रहे हैं क्योंकि नींबू थोड़ा कड़वा हो जाता है डालने से, आप डाल सकते हैं। हम यहाँ पर आमचूर पाउडर डाले थे, मिस हो गया, बोल नहीं पाए, अंदर में आमचूर पाउडर डाल दिए हैं। आप चाहे तो साइट्रिक एसिड का यूज कर सकती हैं।
हम लोग आमचूर पाउडर एक चम्मच भर के डाले हैं, उसमें ऐड कर दिए हैं। ऊपर से भी सारे मसाले हम लोग डालेंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी क्रिस्पी बनेगा और एकदम चटपटा बनेगा, बिल्कुल हल्दीराम जैसा, बिल्कुल बाज़ार जैसा। इसलिए बाज़ार से लाने की ज़रूरत नहीं है, अब घर पे ही बना के आप खा सकते हैं, बच्चों को खिला सकते हैं। बरसात के मौसम में आप चाय के साथ इसको एंजॉय कर सकते हैं, महीनों भर के लिए डिब्बा में पैक कर सकते हैं। देखिए सारे मसाले हैं, जीरा भुना हुआ ले लीजिएगा, गोलकी पाउडर है, आमचूर पाउडर है, चाट मसाला है, लाल मिर्च है, काश्मीरी लाल मिर्च है, धनिया पाउडर है। और हींग इसमें ज़रूर दीजिएगा, हींग से भी ऊपर से भी डालने से बहुत अच्छा स्वाद आ जाता है। सभी मसालों को हम छोटी चम्मच से एक एक चम्मच भर के ले लिए हैं। मिर्च डालिएगा तो तीता चटपटा बहुत ही अच्छा लगेगा। कश्मीरी लाल मिर्च से तीखा नहीं होता है, वो तो सिर्फ कलर आने के लिए दिया जाता है, इसलिए सारे मसाले ज़रूर ऐड करें, अच्छा से मिला लें। अब बना के अच्छा से इसको हल्का सा ठंडा करके डिब्बा में पैक करके रख दीजिएगा स्टोर करके। हल्दीराम का नट्स बनाने का रेसिपी पसंद आ जाए तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दें, शेयर करें और कमेंट में बताएं। पूरे परिवार के साथ इस तरह एंजॉय करें। देखिए कितना क्रिस्पी बना है।